बच्चों, प्रकृति में बहुत से पदार्थों का दूसरे पदार्थों में परिवर्तन होता रहता है और ये परिवर्तन विभिन्न प्रकार की रासायनिक क्रियाओं के द्वारा होते हैं। कभी पदार्थों का संयोजन होता है तो कहीं पर अपघटन, कहीं विस्थापन होता है तो कहीं ऑक्सीकरण और अपचयन। इन विभिन्न प्रकार की रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में आपने पिछली कक्षाओं में संक्षेप में पढ़ा है। आज हम इन्हीं में एक महत्वपूर्ण अभिक्रिया ऑक्सीकरण और अपचयन के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। बच्चों, हमारे दैनिक जीवन में होने वाली बहुत सी परिघटनाएँ जैसे कि लोहे में जंग का लगना या फिर शुष्क सेलों या बैटरियों में होने वाली रासायनिक अभिक्रिया हो या फिर पौधों में होने वाली प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, ये सभी क्रियाएँ रेडॉक्स अभिक्रियाओं से संबंधित होती हैं। तो चलिए आज हम रेडॉक्स अभिक्रियाओं के बारे में विस्तार से जानते हैं। रेडॉक्स अभिक्रिया शुरू करने के पहले चलिए हम जानते हैं कि ऑक्सीकरण और अपचयन क्या है। बच्चों, हम शुरू से पढ़ते आए हैं कि जब किसी तत्व में ऑक्सीजन का योग होता है तो उसे ऑक्सीकरण कहते हैं। उदाहरण के तौर पर जब हम सल्फर की क्रिया ऑक्सीजन से कराते हैं तो सल्फर डाइऑक्साइड बनती है। अब यहाँ पर सल्फर के साथ ऑक्सीजन का संयोग हो रहा है, इसलिए हम कहेंगे कि यहाँ पर सल्फर का ऑक्सीकरण हुआ। दूसरी ओर ऑक्सीजन का निष्कासन अपचयन होता है। उदाहरण के लिए जब हम मर्क्यूरिक ऑक्साइड को गर्म करते हैं तो उसमें से ऑक्सीजन निष्कासित हो जाती है और मरकरी अपचयित होता है। इस तरह हम कहेंगे कि यहाँ पर मरकरी का अपचयन हुआ। दूसरी तरीका, यहाँ पर इसी तरह से हाइड्रोजन का निष्कासन ऑक्सीकरण है। उदाहरण के तौर पर जब हम H2S की क्रिया ऑक्सीजन से कराते हैं तो यहाँ पर सल्फर मुक्त हो जाती है, इस तरह तथा जल बनता है। यहाँ पर चूंकि सल्फर से हाइड्रोजन अलग हुई है, इसलिए हम यहाँ पर कहेंगे कि सल्फर का ऑक्सीकरण हुआ है। दूसरी ओर हाइड्रोजन का संयोग अपचयन कहलाता है, जैसे कि ethylene CH2 double bond CH2, जब इसकी क्रिया हाइड्रोजन से कराई जाती है तो एल्केन CH3 CH3 बनता है। चूँकि यहाँ पर एल्कीन से हाइड्रोजन का संयोग हो रहा है, इसलिए हम कहेंगे यहाँ पर अपचयन की क्रिया हो रही है।
अब बच्चों, आप तो ये जानते हैं कि ऑक्सीजन एक ऋण विद्युतीय तत्व है। अतः इसी तरह से किसी भी ऋण विद्युतीय तत्व जैसे कि फ्लोरीन, क्लोरीन, सल्फर आदि का संयोग भी ऑक्सीकरण कहलाता है। उदाहरण के तौर पर जब हम मैग्नीशियम की क्रिया फ्लोरीन से कराते हैं तो मैग्नीशियम फ्लोराइड बनता है। यहाँ पर चूंकि मैग्नीशियम से फ्लोरीन का योग हुआ, इसलिए हम कहेंगे कि यहाँ पर ऑक्सीकरण की क्रिया हुई। इसी तरह से किसी ऋण विद्युतीय तत्व का निष्कासन अपचयन कहलाएगा। उदाहरण के तौर पर जब हम फेरिक क्लोराइड की क्रिया हाइड्रोजन से कराते हैं तो फेरस क्लोराइड FeCl2 बनता है तथा HCl gas निकलती है। चूँकि यहाँ पर एक ऋण विद्युतीय तत्व क्लोराइड का निष्कासन हुआ, इसलिए हम कहेंगे कि यहाँ पर अपचयन की क्रिया हुई। बच्चों, इसी तरह से आपने जैसे देखा कि हाइड्रोजन एक विद्युत पॉजिटिव विद्युत धनी तत्व है, हाइड्रोजन का निष्कासन ऑक्सीकरण होता है। तो इसी तरह किसी भी धन विद्युतीय तत्व जैसे कि पोटेशियम, सोडियम आदि का निष्कासन भी ऑक्सीकरण होगा। उदाहरण के तौर पर जब हम पोटेशियम फेरोसाइनाइड की क्रिया हाइड्रोजन परऑक्साइड से कराते हैं तो यहाँ पर पोटेशियम फेरिसाइनाइड बनता है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर पोटेशियम, एक पोटेशियम निकल जाता है तथा K three F E C N six बनता है। चूँकि यहाँ पर एक धन विद्युतीय तत्व पोटेशियम का निष्कासन हुआ, इसलिए हम यहाँ पर कहेंगे कि ऑक्सीकरण की क्रिया हुई। ठीक इसी तरह से किसी धन विद्युतीय तत्व का जुड़ना अपचयन कहलाएगा। उदाहरण के तौर पर जब हम मर्क्यूरिक क्लोराइड की क्रिया स्टैनस क्लोराइड से कराते हैं तो मर्क्यूरस क्लोराइड तथा स्टैनिक क्लोराइड बनते हैं। यहाँ पर एक मरकरी यानी कि धन विद्युतीय तत्व का जुड़ रहा है, इसलिए हम कहेंगे कि यहाँ पर अपचयन की क्रिया हुई। बच्चों, इस तरह आपने ऑक्सीकरण और अपचयन को समझ लिया है। आइए अब हम ऑक्सीकरण और अपचयन को समझने के लिए एक दूसरी विधि इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण विधि को समझते हैं।